तो दोस्तों खासकर अगर आप फोटोग्राफी करते हो और फोटोग्राफी में लॉन्ग एक्सपोज़र का यूज़ ज़्यादा करते हैं तो आज का सेटिंग आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है। क्योंकि होता क्या है, जब भी आप एक लॉन्ग एक्सपोज़र का यूज़ करते हो तो कहीं ना कहीं जब भी आप शटर बटन को प्रेस करोगे तो आपका कैमरा शेक करता है। तो शेक करने के साथ होता क्या है कि आपके फ़ोटो में कहीं ना कहीं ब्लर आ सकता है। तो इस ब्लरनेस को रोकने के लिए हम एक सेटिंग को यूज़ करते हो। होता क्या कि जब भी आप एक स्लो शटर स्पीड को यूज़ करते हो तो आपका हल्का सा शटर बटन को प्रेस करना है, स्टार्टिंग में लैग का रीज़न बन सकता है। तो इस ब्लरनेस को कंट्रोल करने के लिए दोस्तों मैं आपको एक सेटिंग्स बताने वाला हूँ जिसका आप यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास रिमोट नहीं है, अगर आप रिमोट फोटोग्राफी या रिमोट यूज़ नहीं कर रहे हो तो इस सेटिंग्स को आप यूज़ कर सकते हो। तो आपको सिंपली चले जाना है मेन्यू के कस्टम सेटिंग्स में और यहाँ पे चले जाना शूटिंग डिस्प्ले में। तो यहाँ पे एक सेटिंग में आपको बताता हूँ Exposure Delay Mode. तो इस डी थ्री में आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा Exposure Delay Mode. तो यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइमिंग दिया हुआ है, ठीक है, zero point two S, three S, one second भी दिया, टू सेकेंड भी दिया, थ्री सेकेंड भी दिया। अब इसका बेनिफिट क्या है मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए कि आप लॉन्ग एक्सपोजर करना चाहते हो तो सिंपली आपको शटर बटन को प्रेस करना है, बट आपका कैमरा क्या है एक्शन कब लेगा। तो जैसे दोस्तों आपने एक सेकंड को सिलेक्ट किया तो आपका कैमरा एक सेकंड बाद, आपके प्रेस के एक सेकंड बाद एक्शन लेगा। और वहीं पे अगर आपने तीन सेकंड अगर आपने सेलेक्ट किया है तो वो कैमरा तीन सेकंड बाद एक्शन करेगा। तो दोस्तों जैसे यहाँ से मैंने इसको सेटिंग को तीन सेकंड कर दिया है। अब क्या है कि जैसे मैंने शटर बटन को प्रेस करके मैं अपना हाथ पीछे ले गया तो देखिए कैमरा कितनी देर बाद फोटोग्राफी शूट कर रहा है। तो कहीं ना कहीं लॉन्ग एक्सपोजर वालों को ये सेटिंग्स काफ़ी अच्छी लग सकती है और इसका यूज़ कीजिए अगर आपके पास रिमोट नहीं है। और भी वीडियो जानने के लिए हमारे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब।